नमस्कार और स्वागत है आपका हमारे चैनल आयूर्वेदार्था में जहां हम आपको बताते हैं कैसे आयूर्वेद को अपना कर आप अपने जीवन और स्वास्त में सुधाल ला सकते हैं चलिए आज बात करते हैं कैसे आयरुवेत के अनुसार ध्यान करके आप अपने स्वास्त और शरीर को लाप पहुचा सकते हैं ध्यान को योग का सात्वा चरण भी कहते हैं आयरुवेत के अनुसार ध्यान करने के कही फायदे हैं रोजाना सवेरे उठकर ध्यान करना सबसे अच्छा माना गया है। ध्यान करने से एक आगरता बढ़ती है और मन को शांती मिलती है। लेकिन आज की जीवन शैली में ध्यान करना लोगों के लिए मुश्किल सा हो गया है। लेकिन कुछ समय शरीर और स्वास्त के लिए निकाल अने का प्रयत्न करता है ध्यान का उद्देश कोई लाभ प्राप्त करना हो सकता है या ध्यान करना अपने आप में एक लक्ष हो सकता है ध्यान से अनेको प्रकार की क्रियाओं का बोध भी होता है यही नहीं गीता में भी ध्यान का वर्णन है जिसके अनुसार ध्यान एक पसंतूलन, धैर और सहनशीलता प्राप्त करना। ध्यान के कारण शरीर की आंतरिक क्रियाओं में विशेश परिवर्दन होते हैं और शरीर की प्रत्य कोशिका उर्जा से भर जाती है। शरीर में उर्जा के बढ़ने से प्रसन्नता, शान्ती और उत्सहा का संचार भी बढ़ जाता है। ध्यान मस्तिश्क की तरंगों के स्वरूप को अलफा स्तरपल लेके आ सकता है जिसमें चिकित्सा की गती बढ़ जाती है। मस्तिश्क पहले से अधिक सुन्दर, नवीन और कोमल हो जाता है। ध्यान मस्तिश्क के आंत्रिक रूप को स्वच वपोशन प्रदान करता है। जब भी आप व्यंग, अस्थिर और भावनात्मक रूप से परिशान होते हैं तो ध्यान आपको शान्त करता है। चलिए अब देखें इसके आरुवेत के अनुसार शायरिक फायदे। वैक्यतिक परिवर्तन भी ला सकता है। क्रमश आप अपने बारे में जितना ज्यादा जान सकेंगे प्राक्रतिक रूप से आप स्वयम को ज्यादा खुच पाएंगे। तो यह देखें कुछ खास लाब आयरुवेत के अनुसार ध्यान करने के और उमीद करते हैं आपको यह जानकारी लाब दायक लगी हो। अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।